अगर आप भी AdSense पिन के लिए अप्लाई कर दिए हैं और आपके घर पे गूगल AdSense पिन आ गया है तो आज मैं आपको बताऊंगा कि AdSense पिन कैसे यूज किया जाता है और भाई लोग अपने AdSense account में bank account कैसे जोड़ा जाता है। तो भाई लोग वीडियो में बने रहिए। मैं हूं आपका भाई Navin Kumar और आप देख रहे हैं Navin Kumar के यूट्यूब चैनल। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो देर न करते हुए वीडियो करते हैं चालू।
तो आपको क्या करना है कि अपने गूगल AdSense में आ जाना है फ्रेंड। देखिए फ्रेंड, आपको नीचे दिखाई देगा वेरीफाई your billing address, ठीक है फ्रेंड। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है वेरीफाई का ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है फ्रेंड। यहाँ पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे फ्रेंड यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है योर पिन, यहाँ पे योर पिन दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे अपना पिन डालेंगे, ठीक है फ्रेंड। देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने अपना छः डिजिट का जो मेरा पिन आया था फ्रेंड मैंने यहाँ पे डाल दिया है। उसके बाद में आपको क्या करना है, सबमिट करना है। यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन दिया हुआ है। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि your billing address has been verify, ठीक है फ्रेंड। यहाँ पे जो हमारा बिलिंग एड्रेस है फ्रेंड वह पूर्ण रूप से वेरीफाई हो गया है। पिन डालने के बाद फ्रेंड यहाँ पे अब आपको ऑप्शन दिखाई देगा थ्री डॉट का, इस पे आपको क्लिक करना है और फ्रेंड क्लिक करके पेमेंट्स पे आपको आना है। जैसे ही फ्रेंड आप पेमेंट्स पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड दिखाई दे रहा है मेरा दस डॉलर कंप्लीट हो गया है। और दस डॉलर कंप्लीट होने के बाद में यहाँ पे Add पेमेंट्स मेथड यानी कि bank account पूरा यहाँ पे भरने भरने का ऑप्शन आ जाता है, ठीक है फ्रेंड। अगर आपका दस डॉलर से कम रहता है तो फ्रेंड यहाँ पे ये Add पेमेंट्स मेथड का ऑप्शन नहीं आता है। अब आपको क्या करना है फ्रेंड, Add पेमेंट्स मेथड पे क्लिक कर देना है। जैसे ही फ्रेंड, फ्रेंड आप Add पेमेंट्स मेथड पे क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। फ्रेंड यहाँ पे देखिए आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे पूरा दिखाई दे रहा है कि कैसे कैसे आपको क्या करना है। बेनिफिशरी आईडी यहाँ पे आपको शो होगा, beneficiary ID, bank of bank on sorry name on bank account, यानी कि जो आपका bank account में नाम है फ्रेंड वही यहाँ पे सेम डालना है, थोड़ा सा भी गलती नहीं करना है। Bank का यहाँ पे आपको नाम डालना है, यहाँ पे आईएफएससी कोड यहाँ पे डालना पड़ेगा। और फ्रेंड यहाँ पे स्विफ्ट कोड यहाँ पे आपको मांग रहा है, तो फ्रेंड यहाँ पे आपको स्विफ्ट कोड भी यहाँ पे डालना पड़ेगा। फ्रेंड स्विफ्ट कोड आपको मिलेगा Bank के मेन ब्रांच में, वहाँ से मिलेगा। आप शाखा में जाएंगे तो वहाँ पे नहीं मिल पाएगा, आपको मेन ब्रांच में जाना पड़ेगा। तो Bank के मैनेजर जो होते हैं वहीं आपको स्विफ्ट कोड देंगे। उसके बाद में यहाँ पे Account नंबर, उसके बाद में फ्रेंड रीटाइप Account नंबर, ठीक है फ्रेंड, यहाँ पे आपको डाल देना है। उसके बाद में यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे ये रहेगा फ्रेंड। और उसके बाद में क्या करना है, बेनिफिशरी आईडी को यहाँ पे आपको फर्स्ट नंबर पर छोड़ देना है, ठीक है फ्रेंड। उस चलिए हम अपना फटाफट नाम यहाँ पे फिल करके आपको आगे बता रहे हैं कि कैसा शो रहा है। तो फ्रेंड मैंने यहाँ पे जितना भी Bank डिटेल्स था पूरा मैंने यहाँ पे फिल कर लिया है। और फ्रेंड यहाँ पे अब देखिए दिखाई दे रहा है यहाँ नीचे सेव, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है सेव। तो आपको क्या करना है, सेव पे क्लिक कर देना है। जैसे ही फ्रेंड आप सेव पे क्लिक कीजिएगा तो कुछ नया पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। देखिए फ्रेंड यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि bank transfer to bank account, ठीक है फ्रेंड, यानी कि हमारा जो था वो सक्सेस हो गया है। जी हाँ भाई लोग, अब हमारा पैसा सीधे हमारे bank account में आ जाएगा। जी हाँ भाई लोग, हमारा जो गूगल है फ्रेंड वो 21 तारीख को पेमेंट करता है और 5 से 6 दिन में हमारा bank account में पैसा आ जाता है। तो फ्रेंड उम्मीद करता हूँ कि वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगेगी तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।